नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आप CTET 2023 के लिए PREVIOUS YEAR CTET 2022-23 के पांचवें शिफ्ट जिसकी परीक्षा 11 जनवरी 2023 को हुई थी, उस पेपर के इंग्लिश पार्ट का कंप्लीट पेपर सॉल्यूशन देखने जा रहे हैं। अगर आप PREVIOUS YEAR सब्जेक्ट वाइज सभी शिफ्टों के कंप्लीट पेपर सॉल्यूशन को डिटेल में देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के बाद इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, a teacher in class two is holding a big book, यानी कि दूसरी कक्षा में एक शिक्षिका जो है वह एक बड़े से बुक को हाथ में लिए हुए हैं। Up and whole class reads from the same book, उन्होंने उस बड़े से बुक को ऊपर किया हुआ है हाथ के माध्यम से और सभी बच्चे, कक्षा के सभी बच्चे उस बुक से पढ़ रहे हैं। आगे देखिए, the book has large font, अब किताब में जो फॉन्ट है वह बड़े-बड़े हैं, ठीक है, बड़े-बड़े शब्दों, बड़े-बड़े अक्षरों में लिखे गए हैं किताब में। इलुस्ट्रेशंस यानी कि उदाहरण दिए गए हैं, एंड सिंपल टेक्स्ट और बहुत ही आसान भाषा में लेख लिखे गए हैं। So that all the children can participate in the reading, इसलिए ताकि सभी बच्चे कक्षा के उस, अ, पठन की गतिविधि में शामिल हो सके। What strategy does the teacher follow, यानी कि शिक्षिका के द्वारा कौन सा स्ट्रेटेजी फॉलो किया जा रहा है। तो यहाँ पर शेयर्ड रीडिंग है, शेयर्ड रीडिंग यानी कि सब लोग मिल करके उसको पढ़ रहे हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा, क्योंकि पूरी कक्षा, पूरी कक्षा एक साथ उस किताब से पढ़ रही है, तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं, शेयर्ड रीडिंग बोलेंगे। ऑप्शन नंबर टू सही जवाब है। दोस्तों जैसा कि आपको ज्ञात होगा कि पंद्रह अंक का किसी भी लैंग्वेज को आप अटेम्प्ट करने जाते हैं तो पेडागॉजी पूछे जाएंगे और पंद्रह अंक के आपके पैराग्राफ से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो पैराग्राफ वाले प्रश्नों का उत्तर आप बहुत आसानी से निकाल सकते हैं क्योंकि डायरेक्टली वह पैराग्राफ पर बेस्ड होते हैं। तो मेनली हम लोग फोकस पेडागॉजी वाले सेक्शन पर करेंगे, क्योंकि अगर इसे आपने मजबूत कर लिया तो ये आपको सभी लैंग्वेज में हेल्प करने वाली है, ठीक है। चलिए दूसरा प्रश्न पूछा गया है, Jatin a class two student, यानी कक्षा दो का एक विद्यार्थी है जिसका नाम जतिन है, हैज अ हियरिंग इंपेयरमेंट, यानी कि उसे सुनने में अक्षमता है। हियरिंग का मतलब क्या होता है, सुनने में अक्षमता है उस बच्चे को। As a language teacher what should be the appropriate strategy to scaffold him. Scaffold का मतलब स्कैफोल्डिंग से ये शब्द निकला हुआ है, स्कैफोल्डिंग जो कि लेव वाइगोत्स्की का टर्म था, यानी बच्चे को मदद करना, यानी कि बच्चा जो कि सुन नहीं सकता, कक्षा दो का बच्चा है, उस बच्चे को एज ए टीचर आप किस प्रकार से मदद करेंगे कक्षा में, आपकी स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए एज ए टीचर, ये हमसे पूछा जा रहा है। चौथे विकल्प से शुरुआत करते हैं। दिया गया है inform the principal that your class is not accepting and cooperating with the child, यानी कि आप प्रिंसिपल को यानी प्रधानाध्यापक को यह सूचित करेंगे कि आपकी कक्षा के अन्य बच्चे जो हैं वह उस, अ, ना सुनने वाले बच्चों के साथ कोऑपरेट नहीं कर रहे हैं। तो ये तो एज ए टीचर हमारी गलती हुई ना कि हम सभी बच्चों को एक साथ लेकर के नहीं चल पा रहे हैं और अपनी गलती को उजागर करते हुए आप प्रिंसिपल के पास जा रहे हैं, तो ये तो निगेटिव हो गया, तो ये हमारा उत्तर नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि देखिए, समावेशी कक्षा के अंतर्गत चाहे बच्चे में किसी भी प्रकार की अक्षमता हो, सभी बच्चों को एक साथ लेकर के चलना है, और अगर बच्चे कोऑपरेट नहीं कर पा रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि एज ए टीचर ये हमारी फेल्योर है, ठीक है। चौथा, तीसरा विकल्प देखिए, focusing more on such child with minimise teaching time to other children. कहा यह जा रहा है कि इस प्रकार के बच्चे पर ज्यादा फोकस करिए जो कि सुन नहीं सकते और अन्य बच्चों पर उनको कम समय दीजिए। तो ये तो बिल्कुल निगेटिव हो गया ना, क्योंकि आप नॉर्मल बच्चों के साथ भेदभाव कर रहे हैं, तो ये भी अब विकल्प हमारा उत्तर नहीं होगा। दूसरा विकल्प देखिए, such children should go to special school where they will learn better, यानी कि ऐसे स्कूल में उनको भेजा जाना चाहिए, विशेष स्कूल में, जिसमें वहां पर अच्छे तरीके से सीख पाए। तो इस, ये भी बिल्कुल निगेटिव है, क्योंकि समावेशी शिक्षा ये कहता है कि चाहे किसी भी प्रकार की अक्षमता बच्चे में क्यों ना हो, उसको नॉर्मल बच्चे के साथ नॉर्मल स्कूल में ही पढ़ाना है, ना कि स्पेशल स्कूल में। तो ये भी विकल्प गलत हो गया। अब हमारे पास केवल एक ही विकल्प बचा, promote the classmates to use gestures while communicating with him and be supportive. कहा यह जा रहा है कि कक्षा में जो क्लासमेट्स हैं उसके, यानी जो उसके सहपाठी हैं, उनको ये करने के लिए प्रमोट किया जाए, यानी उनको ये करने के लिए प्रेरित किया जाए कि वह अपने जेस्चर्स, यानी कि अपने भाव भंगिमा, अपने बॉडी लैंग्वेज, अपने चेहरे के हाव भाव का प्रयोग करें जब वह बच्चे से कम्युनिकेट करते हैं, यानी वार्तालाप करते हैं, और साथ ही साथ उनका सपोर्ट करें। इससे क्या होगा कि जो बच्चा सुन नहीं सकता, लेकिन जब बच्चे के हाव भाव को देखेगा, उसके बॉडी लैंग्वेज को देखेगा, तो उसको देख करके बच्चा समझ जाएगा कि हाँ किस मैटर पर बातचीत की जा रही है। और जब बच्चे सपोर्टिव होंगे तो जाहिर सी बात है वो बच्चा जो कि सुन नहीं सकता वो भी अपने आप को एक्सेप्टेबल फील करेगा उस कक्षा में, और धीरे धीरे वह उसमें पॉजिटिविटी आएगी और वो सभी बच्चों के साथ पढ़ने के लिए तैयार होगा। ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब होगा। अगले प्रश्न में एक कथन दिया गया और दूसरा तर्क दिया गया, और दोनों को पढ़ करके हमें सही आंसर का चयन कर लेना है। देखिए कथन असर्शन क्या दिया गया है, early literacy is what children know about reading and writing before they read और राइट। देखिए अर्ली लिटरेसी क्या होता है, देखिए कक्षा में जब बच्चे जाते हैं, यानी जब वो औपचारिक तरीके से पढ़ना और लिखना सीखने जा रहा है, उससे पहले अगर बच्चे ने पढ़ना और लिखना सीख लिया है तो इसे ही बोलते हैं अर्ली लिटरेसी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर एक इसी की बात करता है। देखिए क्या बोला जा रहा है, early literacy is what childrens know about reading and writing before they read and write, यानी कि जब वो पढ़ने जा रहे हैं और लिखना सीखने जा रहे हैं उससे पहले ही वह पढ़ना और लिखना सीख गए हैं, तो इसे ही अर्ली लिटरेसी बोला जाता है। ये बात बिल्कुल सही है। दूसरा देखिए तर्क क्या दिया गया है, early literacy states starts when a child learn to read and write at school during early child childhood care and education, यानी ई सी सी ई। कहा यह जा रहा है कि जब बच्चे औपचारिक तरीके से विद्यालय में पढ़ना और लिखना सीखने जा रहे हैं तब अर्ली लिटरेसी स्टार्ट होता है। तो ये विकल्प गलत है। क्यों? क्योंकि मैंने आपको क्या बताया, जब बच्चा औपचारिक तरीके से सीखने जा रहा है उससे पहले ही अगर वो पढ़ना और लिखना जान जाता है तो उसे अर्ली लिटरेसी बोलते हैं। यहाँ पर स्कूल की बात नहीं होनी चाहिए, क्योंकि स्कूल में जाकर के तो बच्चा सीखेगा ही सीखेगा, उससे पहले अगर वो पढ़ना और लिखना जानता है तो उसे अर्ली लिटरेसी बोलेंगे, ठीक है। तो ए सही है और आर गलत है, जो कि ऑप्शन नंबर तीन में दिया गया है, A is true but R is false, इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, the domain that includes the competencies of word awareness, rhyme awareness and awareness of sound within words which engages learner meaningful with language is, यानी कि कहा यह जा रहा है कि शिक्षार्थी की वह दक्षता जिसमें वह शब्दों के बारे में जागरूकता प्राप्त करता है, राइम्स के बारे में जागरूक रहता है और जो ध्वनियाँ होती हैं, जो वर्ण होते हैं, जो अल्फ़ाबेट होते हैं, जो साउंड्स होते हैं, उनके प्रति अवेयर रहता है, यानी जागरूक रहता है शब्दों के अंतर्गत, तो उनकी इस दक्षता को क्या बोलेंगे? तो उनकी इस दक्षता को फोनोलॉजिकल अवेयरनेस बोलते हैं। फोनोलॉजिकल अवेयरनेस यानी कि ध्वन्यात्मक जागरूकता, यानी ध्वनि से संबंधित जागरूकता। जैसे कि देखिए यहाँ पर क्या बात की गई थी, यहाँ पर शब्दों के अंतर्गत इसकी बात की गई थी। देखिए विद इन वर्ड्स यानी शब्दों के अंदर, जैसे मान लीजिए यहाँ पर कोई एक शब्द राम है, तो राम कैसे बना हुआ है? राम बना हुआ है र प्लस आ की मात्रा प्लस म। अगर इसको भी तोड़ना चाहें तो देखिए ये जो होता है ये स्वर होता है, तो स्वर को अब इससे ज़्यादा नहीं तोड़ सकते, लेकिन ये जो है ये व्यंजन है और व्यंजन चूंकि स्वरों की मदद से ही उच्चारित किया जाता है, तो र को हम लोग पुनः इस प्रकार से लिख सकते हैं। र के नीचे अगर आप हलंत लिख देंगे तो ये स्वर रहित हो गया और अब अ जोड़ेंगे तो ये पूरा र बनता है और प्लस आ तो एज इट इज है और प्लस म भी चूंकि व्यंजन है तो इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। यानी कि कोई भी शब्द के वर्णों के प्रति जागरूकता, इसको क्या बोलेंगे? ध्वनि जागरूकता या फिर ध्वन्यात्मक जागरूकता या फिर वर्ण जागरूकता, जो कि ऑप्शन नंबर टू में दिया गया फोनोलॉजिकल अवेयरनेस, इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, a language disorder that affects communication skill and comprehension ability, यानी कि भाषा का वह अक्षमता जिसकी वजह से बच्चे का जो कम्युनिकेशन यानी संप्रेषण का जो स्किल है, जो संप्रेषण की दक्षता है वो और समझने की क्षमता प्रभावित होती है, उसको क्या बोलते हैं? तो उसको हम लोग डिस्पेसिया बोलते हैं, डिस्फेजिया बोलते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर टू डिस्फेजिया इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। इसके बारे में थोड़ा सा जान लीजिए कि यह एक ऐसा विकार है जिसकी वजह से मौखिक तौर पर संचार यानी कि कम्युनिकेट करने में बच्चे को दिक्कत होती है। और ये बेसिकली होता क्यों है? ये मस्तिष्क के क्षति से उत्पन्न होता है, ठीक है। इसमें इसके लक्षण क्या-क्या होते हैं? तो जैसे उच्चारण करने में असमर्थता होती है बच्चे की, भाषा को समझने में अक्षम, अक्षमता होती है। यहाँ पर देखिए कॉम्प्रिहेंशन की बात की गई थी, कॉम्प्रिहेंशन का मतलब समझने की क्षमता, ठीक है। इसके अलावा यानी इसमें बच्चा असहज महसूस करता है, शब्द बनाने में असमर्थ होता है, ऑब्जेक्ट्स नाम करने में असमर्थ होता है, ऑब्जेक्ट्स का नाम लेने में, ठीक है। और इसी प्रकार से आप कह सकते हैं कि आ, सहजता से बोलने में भी उसको दिक्कत होती है। तो ये सब किसके लक्षण है? ये कम्युनिकेशन स्किल के ही तो लक्षण है, यानी बोलने में उसको प्रॉब्लम हो रही है, उच्चारण करने में प्रॉब्लम हो रही है, वो झेप महसूस कर रहा है, ये सब किसके लक्षण हो जाएंगे? ये सब डिस्फेजिया के लक्षण हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर टू सटीक उत्तर होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, which method lays stress on giving opportunity to learners to participate in a purposeful talk in the classroom as it promote learners to encounter real life situation. यानी कि कहा यह जा रहा है कि बच्चे को टारगेट लैंग्वेज सिखाने के लिए उनको रियल लाइफ सिचुएशन पर आधारित किस प्रकार से उद्देश्यपूर्ण तरीके से मौके दिए जा सकते हैं, इस प्रकार का मेथड कौन सा मेथड होता है भाषा सीखने के लिए। तो यहाँ पर देखिए बच्चे को क्या कहा जा रहा है, बच्चे को रियल लाइफ सिचुएशन दे दिया गया कि आप आपस में बातचीत करिए। कोई भी मुद्दा दे दिया गया कि आप सुबह उठ करके क्या करते हैं, नित्य काम कैसे करते हैं, दो बच्चे आपस में बात कर रहे हैं। तो ये क्या है, वो डेली वो काम करता होगा, नित्य काम जो भी मतलब कि सुबह उठ कर के ब्रश करना, दांतों को साफ करना, नहाना, नाखून काटना और ये सभी चीज़ें, भोजन करना और ये सभी चीज़ें। तो ये रियल लाइफ सिचुएशन हो गई। और रियल लाइफ सिचुएशन में कैसे हो रहा है, वो बच्चा एक दूसरे से बातचीत कर रहा है और इसी के दौरान वह उस भाषा को सीख रहा है। तो इसे क्या बोलेंगे, देखिए कम्युनिकेटिव लैंग्वेज टीचिंग, क्योंकि बच्चा बातचीत कर रहा है, आपस में बातचीत के दौरान उस भाषा को सीख रहा है रियल लाइफ सिचुएशन के माध्यम से, तो इसे क्या बोलेंगे, कम्युनिकेटिव लैंग्वेज टीचिंग। इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, scanning is meant for finding out. Scanning का मतलब होता है, देखिए कई प्रकार के पठन होते हैं और उनमें से एक पठन स्कैनिंग बोलते हैं अंग्रेजी पेडागॉजी में, जिसमें इसका मतलब ये होता है किसी भी लेख में पर्टिकुलर किसी चीज को ढूंढना। जैसे कि आप कोई मेडिकल रिपोर्ट देखते हैं, जैसे कि मान लीजिए किसी का बीपी का रिपोर्ट है, ब्लड प्रेशर का रिपोर्ट है, तो वहां पर सारी डिटेल डॉक्टर नहीं पढ़ता है, मेनली उसका फोकस कहाँ जाता है, उसका फोकस वो जो रेंज लिखा रहता है उस पर जाता है। जैसे कि जो अ, दो प्रकार के बीपी होते हैं, पहला जो मिनिमम वाला होता है वो 80 होना चाहिए और मैक्स, अ, अपर वाला 120 होना चाहिए। तो मेनली यहीं पर डॉक्टर का ध्यान जाएगा। या फिर मान लीजिए किसी के शुगर का मेडिकल रिपोर्ट है, तो शुगर का मेडिकल रिपोर्ट जहां पर वो रेंज लिखा रहता है उसी पर, अ, वो डॉक्टर का नजर जाता है। यानी पूरे रिपोर्ट में पर्टिकुलर किसी चीज को ढूंढना, पर्टिकुलर किसी नंबर को ढूंढना, इसे ही बोलते हैं स्कैनिंग। और ये केवल रिपोर्ट की बात नहीं है, पूरे किसी भी लेख में अगर पर्टिकुलर किसी कॉन्टेक्स्ट में कुछ भी चीज सर्च किया जा रहा है, कुछ भी लेख के अंतर्गत किसी भी पॉइंट को सर्च किया जा रहा है, तो उसे स्कैनिंग बोलते हैं। देखिए ऑप्शन नंबर तीन में इसी की बात की गई है, और स्पेसिफिक आइटम और पीस ऑफ इंफॉर्मेशन, यानी कि पूरे लेख में से एक विशिष्ट लेख को ढूंढना या फिर एक विशिष्ट पॉइंट को ढूंढना, इसे ही स्कैनिंग बोला जाता है। ऑप्शन नंबर तीन सटीक उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया है, a teacher believes that development of language is Continuation of general cognitive development, she follows the theoretical perspective of. ध्यान से देखिएगा, कहा यह जा रहा है कि कौन से मनोवैज्ञानिक सिद्धांत के अनुसार ये माना जाता है कि भाषा जो होती है वो बच्चे के संज्ञानात्मक विकास के तहत भाषा का विकास होती है। तो ये कौन मानते थे? ये जीन पियाजे मानते थे, क्योंकि जीन पियाजे ने कहा कि जैसे जैसे बच्चे परिपक्व होते जाते हैं वैसे वैसे उन पर उनका भाषा पर पकड़ होता जाता है। जबकि जो लेव वाइगोत्स्की थे उनका जस्ट इसका उलट कहना था, उनका ये मानना था कि पहले भाषा आती है उसके बाद बच्चे के संज्ञान का वृद्धि होता है, क्योंकि लेव वाइगोत्स्की ये मानते थे कि बच्चे एक दूसरे से इंटरेक्शन करके सीखते हैं, यानी कोई भी नया चीज़ बच्चा कैसे सीखेगा, एक दूसरे से बातचीत करके, और बातचीत करने के लिए कि क्या जरूरत है, जाहिर सी बात है कोई ना कोई तो लैंग्वेज चाहिए अपने आप को एक्सप्रेस करने के लिए। इसीलिए लेव वाइगोत्स्की ये मानते थे कि पहले बच्चे की भाषा आती है तब उसका संज्ञानात्मक विकास होता है, और इसके ठीक उलट जीन पियाजे ये मानते हैं कि पहले बच्चे का संज्ञानात्मक विकास होता है तब उसमें भाषा आती है। देखिए यही हमसे बोला जा रहा है, a teacher believes that the development of language, यानी भाषा का जो विकास है इज कॉन्टिन्यूएशन, यानी कि कॉन्टिन्यूएशन यानी कि सतत यानी लगातार, ऑफ कॉग्निटिव डेवलपमेंट यानी कि uh, जो संज्ञानात्मक विकास है उसके निरंतर बढ़ते होने से लैंग्वेज यानी कि भाषा का विकास होता है। ये कौन मानते हैं? तो ये मानते हैं जीन पियाजे, क्योंकि जीन पियाजे ने ही कॉग्निटिव डेवलपमेंट का सिद्धांत दिया और उसी के बाद जीन पियाजे ने ये माना कि ब-, पहले बच्चे में संज्ञानात्मक विकास होगा उसके बाद भाषा विकसित होती है। ठीक है, भाषा का डेवलपमेंट होता है। ऑप्शन नंबर एक सही जवाब है। अगला प्रश्न पूछा गया है, grammar cum translation method of teaching language focus on. तो ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड सबसे ज़्यादा ग्रामर पर फोकस करता है। ग्रामर के अंतर्गत कोई वाक्य कैसे बनेगा, उसका फॉर्म क्या है, उसका स्ट्रक्चर क्या है, इस पर ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। साथ ही साथ जो टारगेट लैंग्वेज बच्चे को सिखानी है, जैसे मान लीजिए इंग्लिश सिखानी है, जैसे मैं आपको इंग्लिश पढ़ा रहा हूँ, लेकिन आपको किस लैंग्वेज में पढ़ा रहा हूँ, हिंदी में पढ़ा रहा हूँ। क्यों? क्योंकि हिंदी जो है आपकी मातृभाषा हो सकती है, आपकी फर्स्ट लैंग्वेज हो सकती है, आपकी मदर टंग हो सकती है। तो कोई भी टारगेट लैंग्वेज के कठिन वर्ड्स को जब आप हिंदी में बताते हैं तो बच्चे को चीज़ों को सीखना आसान हो जाता है। तो यहाँ पर हमसे यही बोला गया है कि ग्रामर कम ट्रांसलेशन मेथड किस पर फोकस करता है। तो देखिए यहाँ पर ग्रामर का यूज किया गया है और दूसरा ट्रांसलेशन। तो पहला तो ये होगा कि जो टारगेट लैंग्वेज है उसके कठिन वर्ड्स को ट्रांसलेट कर दिया जाता है, यानी कि अनुवाद कर दिया जाता है बच्चे के फर्स्ट लैंग्वेज मदर टंग में। और दूसरा ग्रामर की बात की गई है, यानी कि जो स्ट्रक्चर होगा, जो फॉर्म होगा सेंटेंस का, उस पर ज्यादा फोकस किया जाता है, जो कि ऑप्शन नंबर टू में दिया गया। देखिए form focusing teaching, option number two इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, which one of the following is not the characteristics of remedial teaching, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा रेमेडियल टीचिंग का एक प्रमुख गुण नहीं है। प्रश्न निगेटिव सेंस में पूछा गया तो निगेटिव वाला ही हमारा उत्तर होगा। सबसे पहले तो हमें यह जानना होगा कि रेमेडियल टीचिंग आखिर होती क्या है। देखिए, कोई भी कॉन्सेप्ट जब टीचर के द्वारा पढ़ा लिया जाता है तो उस कॉन्सेप्ट में बच्चों को आ रही दिक्कतों के बारे में जानने के लिए टीचर सबसे पहले डायग्नोस्टिक टेस्ट करता है, जिसे निदानात्मक परीक्षण कहते हैं। डायग्नोस्टिक टेस्ट में बच्चे को आ रही समस्याओं के बारे में केवल पता लगाया जाता है, यानी कि बच्चे को क्या दिक्कत है, कहाँ पर कॉन्सेप्ट नहीं समझ में आया, ये केवल पता लगाएगा डायग्नोस्टिक टेस्ट। उसके बाद से अब हमें प्रॉब्लम पता चल गई कि बच्चे को कहाँ पर दिक्कत है। अब उस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए पुनः शिक्षण किया जाता है। जैसे कि मान लीजिए एक कोई यूनिट है, तो एक यूनिट में हो सकता है किसी एक पॉइंट में बच्चे को केवल ना समझ में आया, तो हम पूरा यूनिट थोड़ा पढ़ाएंगे। सबसे पहले बच्चे की प्रॉब्लम को पता करेंगे कि आखिर उसको समस्या कहां पर है। अब उस समस्या की पहचान करने के बाद से पुनः रेमेडियल टीचिंग करेंगे, उसी पॉइंट को बच्चे को पुनः पढ़ाया जाता है। तो पुनः पढ़ाने की प्रक्रिया को ही रेमेडियल टीचिंग कहते हैं। ठीक है, चलिए इसी को ध्यान में रख करके उत्तर ढूंढेंगे। पहले विकल्प से शुरुआत कर लेते हैं। चूंकि हमसे निगेटिव सेंस में पूछा गया तो इस बात को हमेशा ध्यान में रखिएगा। पहला विकल्प दिया गया है it can be used for improving language skill. तो ये तो बात बिल्कुल सही है। अगर बच्चा लैंग्वेज का, भाषा का प्रयोग करके अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा है तो उसकी समस्याओं को हम लोग डायग्नोस्टिक टेस्ट के मदद से पता कर लेंगे और उसके बाद से उस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए हम लोग प्रयास करेंगे रेमेडियल टीचिंग के माध्यम से। जब उसकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, रेमेडियल टीचिंग क्यों होता है? ताकि उसकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया जाए। अब उसकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है लैंग्वेज के प्रति, तो जाहिर सी बात है उसकी लैंग्वेज क्या हो जाएगी, इंप्रूव हो जाएगी। तो ये तो बात पॉजिटिव हो गई ना, लेकिन हमसे निगेटिव सेंस में पूछा गया है तो ये हमारा उत्तर नहीं हो सकता। दूसरा देखिए, it can be used to rectify a particular problem area. कहा यह जा रहा है कि यह किसी पर्टिकुलर प्रॉब्लम एरिया को सॉल्व करने के लिए किया जाता है। बिल्कुल सही बात है। देखिए यहां पर कंफ्यूज मत हो जाइएगा कि प्रॉब्लम की बात की गई है। डायग्नोस्टिक टेस्ट क्या करता है कि सिर्फ प्रॉब्लम का पता लगाता है और रेमेडियल टीचिंग क्या करता है, उस प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। रेक्टिफाई का मतलब क्या होता है, सॉल्व करना ही तो होता है। यानी ये भी बात बिल्कुल पॉजिटिव हो गई, लेकिन प्रश्न हमसे निगेटिव सेंस में पूछा गया था तो ये हमारा उत्तर नहीं हो सकता। तीसरा देखिए, to be carried out after the identification of problem and challenges faced by students, यानी कि to be carried out after, यानी कि यह प्रॉब्लम के आइडेंटिफिकेशन यानी प्रॉब्लम की पहचान के बाद की प्रक्रिया है। ये यही तो मैं आपको बता रहा हूं कि सबसे पहले डायग्नोस्टिक टेस्ट होगा जिसमें बच्चे की प्रॉब्लम का पता लगाया जाएगा, उसके बाद रेमेडियल टीचिंग आता है। वही बात तो ये कह रहा है, तो ये तो बात बिल्कुल पॉजिटिव हो गई, तो हमारा उत्तर नहीं हो सकता क्योंकि हमसे निगेटिव वाला पूछा गया है। अब हमारे पास केवल एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर चार देखिए, to evaluate students learning at standard और benchmark. To evaluate students learning यानी कि बच्चे के सीखने का मूल्यांकन करना एक स्टैंडर्ड और एक बेंचमार्क पर, यानी कि एक मानक के आधार पर। तो ये रेमेडियल टीचिंग नहीं होता है, ये आपका डायग्नोस्टिक टेस्ट होता है जब आप बच्चे का इवेलुएट कर रहे हैं, मूल्यांकन कर रहे हैं, उसकी समस्या का पता लगा रहे हैं। तो ये चूंकि निगेटिव सेंस में है रेमेडियल टीचिंग के संदर्भ में, और यही हमसे पूछा गया था, ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न पूछा गया है which one of the following is not true about the multilingualism, यानी कि प्रश्न ये पूछा जा रहा है कि बहुभाषिकता के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, यानी कौन सा गलत कथन है, यानी कि निगेटिव सेंस में हमसे पूछा जा रहा है तो निगेटिव वाला ही हमारा उत्तर होगा। सबसे पहले तो मल्टीलिंगुअलिज्म क्या होता है इसके बारे में बात करते हैं। देखिए एनसीएफ 2005 मल्टीलिंगुअलिज्म के बारे में ये कहता है कि बच्चे अपनी मातृभाषा से शुरुआत करेंगे, क्योंकि राष्ट्रीय शिक्षा नीति भी यही कहता है कि जहां तक संभव हो अपर प्राइमरी यानी एक से लेकर के आठ तक, प्राइमरी और अपर प्राइमरी यानी एक से लेकर के आठ तक बच्चों को उनकी मदर टंग में पढ़ाया जाना चाहिए, ठीक है। क्योंकि पहली बार जब बच्चा विद्यालय आता है तो हो सकता है कि वह केवल अपनी मदर टंग फर्स्ट लैंग्वेज के बारे में ही जानता है। अगर बच्चा भोजपुरी भी बोल रहा है तो भी उसको आप अपने लैंग्वेज में यानी भोजपुरी में अपने आप को एक्सप्रेस करने का मौका दीजिए। धीरे धीरे वह आपके संपर्क में यानी एज ए टीचर आपके संपर्क में आने की वजह से वह विद्यालय की जो औपचारिक भाषा होगी, मान लीजिए हिंदी है तो वो हिंदी के संपर्क में आएगा और हिंदी बोलना सीखेगा और धीरे धीरे अन्य लैंग्वेजेस के बारे में वो सीखेगा, ठीक है। इसी को बोलते हैं मल्टी मल्टीलैंग्वेजिज्म, ठीक है। अब यहाँ पर यह हो सकता है कि प्रत्येक बच्चे की अलग-अलग मदर टंग हो सकती है। जैसे कि मान लीजिए पंजाब से कोई बालक आया होगा तो उसकी मदर टंग भोजपुरी थोड़ी होगी, उसकी मदर टंग क्या हो सकती है, पंजाबी हो सकती है। मान लीजिए उड़ीसा से कोई बालक आया है तो उसका मदर टंग उड़िया हो सकता है। तो एज ए टीचर हमारा, हमारे लिए भी रिस्ट्रिक्शन है कि हम सभी लैंग्वेज को नहीं जान सकते, लेकिन एटलीस्ट आप बच्चे को तो उस लैंग्वेज का प्रयोग करने के लिए मौका दे सकते हैं। एटलीस्ट बच्चा कंफर्टेबल फील करे, इसलिए बच्चे को उसके ही लैंग्वेज में अपने आप को एक्सप्रेस करने का मौका दीजिए और धीरे धीरे आपकी भाषा का अनुकरण करते हुए वह विद्यालय की जो औपचारिक भाषा है उसे वो बोलना सीख जाएगा, ठीक है। यानी कि वो क्या कर रहा है, दूसरे बच्चों के संपर्क में आएगा तो उनके कुछ भी कुछ भाषाओं को सीखेगा, साथ ही साथ जो विद्यालय की औपचारिक भाषा है हिंदी उसके बारे में सीखेगा और सीनियर सेकेंडरी तक उसको एक फॉरेन लैंग्वेज सिखाने की बात राष्ट्रीय शिक्षा नीति करता है तो वो अन्य भाषाओं को भी सीखेगा। इस प्रकार से मल्टीलिंगुअलिज्म होता है। हमसे क्या पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस, किस विकल्प में मल्टीलिंगुअलिज्म के बारे में सही मेंशन नहीं किया गया है, यानी निगेटिव वाला हमसे पूछा जा रहा है। चौथे विकल्प से शुरुआत करते हैं। Multilingual children have a greater cognitive flexibility and perform academically better than monolinguals, यानी कि कहा यह जा रहा है कि ऐसे बच्चे जो कि बहुभाषिक होते हैं वह उन बच्चों की तुलना में जो कि मोनोलिंगुअल यानी कि एक भाषिक होते हैं उनकी तुलना में उनमें जो संज्ञानात्मक क्षमता है वो ज़्यादा विकसित होती है, अच्छे तरीके से विकसित होती है, साथ ही साथ उनका जो अकादमिक परफॉर्मेंस होता है वो भी अच्छा होता है ऐसे बच्चों की तुलना में जो कि एक भाषा को केवल जानते हैं। तो ये बात तो बिल्कुल सही है। जैसे कि मान लीजिए कक्षा में ले वाइगोत्स्की ने क्या कहा था, ले वाइगोत्स्की ने कहा था कि बच्चे एक दूसरे से इंटरेक्शन करके सीखते हैं। अब बच्चा जितना ज़्यादा लैंग्वेज जानेगा उतने ज़्यादा बच्चों से वो इंटरेक्शन कर पाएगा। जैसे मान लीजिए एक बच्चा है जो कि भोजपुरी बोल सकता है, हिंदी बोल सकता है और मान लीजिए इंग्लिश बोल सकता है, तो ऐसे बच्चे जो कि इन तीनों लैंग्वेज में से किसी भी एक लैंग्वेज को बच्चा जानता होगा उससे वो इंटरेक्शन कर सकता है। लेकिन मान लीजिए कि कोई एक बच्चा है जो केवल भोजपुरी बोलता है, तो उसके लिए तो लिमिटेशन हो गई ना कि वो दूसरे बच्चे से बात ही नहीं कर पाएगा, क्योंकि अगला बच्चा मान लीजिए वो भोजपुरी नहीं बोल पा रहा है तो वो उससे कम्युनिकेट नहीं कर पाएगा। और ले वाइगोत्स्की, वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार जितना ज़्यादा बच्चा एक दूसरे से इंटरेक्शन करेगा उतना ही उसके कॉग्निटिव डेवलपमेंट, डेवलपमेंट के लिए एक तरीके से रास्ते खुलते हैं। तो जितना ज़्यादा कम्युनिकेशन होगा उसके लिए क्या जरूरी है? लैंग्वेज जरूरी है। और लैंग्वेज यहाँ पर अगर बच्चा एक लैंग्वेज केवल जान रहा है तो वह उसके लिए बैरियर हो गया, यानी कि उसका कॉग्निटिव डेवलपमेंट ठीक ढंग से नहीं होगा और इस वजह से उसका एकेडमिक परफॉर्मेंस भी कहीं ना कहीं प्रभावित होगा। और जितना ज़्यादा लैंग्वेज जानेगा उतने ज़्यादा बच्चों से इंटरेक्शन करेगा और ले वाइगोत्स्की के अनुसार उसका संज्ञानात्मक विकास उतना ही अच्छे तरीके से हो सकता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर चार यहाँ पर बिल्कुल पॉजिटिव है, लेकिन चूंकि प्रश्न हमसे निगेटिव सेंस में पूछा गया है ये हमारा उत्तर नहीं हो सकता। तीसरा विकल्प देखिए, it helps to ensure that all children learn each other's language spoken in the class. कहा यह जा रहा है कि यह ये इंश्योर करता है, सुनिश्चित करता है कि कक्षा में प्रत्येक बच्चा जब दूसरे बच्चे की भाषा को सुनता है तो उसकी भाषा को सीखने के लिए प्रेरित होता है। तो ये तो बात बिल्कुल सही है। जैसे कि मान लीजिए कि कक्षा में अलग-अलग भाषा को बोलने वाले बालक हैं, तो एटलीस्ट उस भाषा को ना जाने, लेकिन कम से कम उस भाषा में पर्टिकुलर किसी वस्तु को क्या कहा जाता है। जैसे कि मान लीजिए टीचर आम के बारे में पढ़ा रहा है, आम के बारे में पढ़ा रहा है, तो वह बच्चा अपने लैंग्वेज में, अपने स्थानीय भाषा में उस आम को क्या कहा जाता है, हो सकता है वो बोलेगा। अब इससे क्या होगा कि दूसरा बच्चा जो कि उस पर्टिकुलर लैंग्वेज को नहीं जानता था, वह उस नए शब्दावली के बारे में जाना कि हाँ आम को इस लैंग्वेज में ये कहा जाता है। तो वहीं तो बोला जा रहा है ना कि ये मल्टीलिंगुअलिज्म जो होता है वो ये सुनिश्चित करता है कि छात्र जो है वो दूसरे की भाषा के बारे में जानेंगे जब वो बोलेगा कक्षा में। तो ये तो बात बिल्कुल पॉजिटिव है। पॉजिटिव है तो हमारा उत्तर नहीं हो सकता क्योंकि हमसे निगेटिव वाला पूछा गया था। पहला विकल्प देखिए, it emphasis a smooth transition between the home and school language. ये भी बात बिल्कुल पॉजिटिव है। कैसे? मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि मल्टीलिंगुअलिज्म यही होता है कि बच्चा अपनी मदर टंग, अपनी फर्स्ट लैंग्वेज, अपनी मातृभाषा से शुरुआत करेगा और धीरे-धीरे विद्यालय की औपचारिक भाषा की तरफ बढ़ेगा। यानी कि यहां पर क्या हो रहा है, स्मूथ ट्रांजिशन हो रहा है। कैसे? घर की भाषा से लेकर के स्कूल के लैंग्वेज की तरफ। ठीक है, यही तो मैं बता रहा था। तो ये तो बात बिल्कुल पॉजिटिव है, तो ये हमारा उत्तर नहीं हो सकता। अब हमारे पास केवल एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर टू देखिए, it helps in ensuring that every child attains grade specific skill to attain proficiency. कहा यह जा रहा है कि यह मल्टीलिंगुअलिज्म यह सुनिश्चित करता है कि प्रत्येक बच्चा भाषा की, प्रत्येक बच्चे की भाषा की धारा प्रवाह यानी प्रोफिशिएंसी हासिल कर लेगा और उसमें अच्छा ग्रेड, ग्रेड प्राप्त कर लेगा। जैसे ध्यान से समझिएगा, मान लीजिए यूपी का सरकारी विद्यालय है, इसमें उड़ीसा से आया हुआ बालक जिसकी मदर टंग उड़िया है, पंजाब से पंजाबी है, तमिल, तेलुगु, मलयालम कोई साउथ का बच्चा है, और यूपी का कोई बच्चा जिसकी हिंदी भाषा है, तो वह एटलीस्ट दूसरे भाषाओं के संपर्क में जब आएगा तो उनके शब्दों के बारे में जान सकता है, उसके बारे में प्रोफिशिएंट थोड़ी हो पाएगा, क्योंकि यहाँ पर अन्य बच्चों की भाषा को उसको औपचारिक तरीके से नहीं पढ़ाया जा रहा है, बल्कि सिर्फ संपर्क में आने की वजह से वह उनकी भाषाओं के शब्दों के बारे में जान रहा है। और जबकि विकल्प क्या कह रहा है कि मल्टीलिंगुअलिज्म ये इंश्योर करता है कि प्रत्येक बच्चा जो अन्य भाषाएं हैं, स्पेसिफिक स्किल है, ग्रेड है, उसको उसमें प्रोफिशिएंसी हासिल कर लेता है, तो ये विकल्प गलत है, क्योंकि अन्य भाषाओं के संपर्क में आने से कुछ शब्दावलियों को वो जान सकता है, ऐसा नहीं कि बिल्कुल प्रोफिशिएंट हो जाएगा, ठीक है। तो ये गलत है, निगेटिव है, और चूंकि हमसे निगेटिव वाला ही पूछा गया था, ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, story telling plays an important role in language teaching, which of the following is most important regarding story telling. कहा यह जा रहा है कि कहानी कथन जो होता है वह भाषा पढ़ाने के लिए एक महत्वपूर्ण टूल है, महत्वपूर्ण रोल अदा करता है। निम्नलिखित में से कौन सा सबसे महत्वपूर्ण है कहानी कथन के बारे में? तो देखिए, कहानी कथन के माध्यम से बच्चे को एक तरीके से पूरी भाषा को रिप्रेजेंट किया जा सकता है, क्योंकि किसी भी भाषा में मेन क्या होता है, उसका ग्रामर होता है कि जैसे भाषा में पर्टिकुलर किसी शब्द को क्या बोलेंगे उस पर्टिकुलर भाषा में, साथ ही साथ भाषा में शब्दों का चयन किस प्रकार से किया जाता है किसी वाक्य को बनाने के लिए, ये क्या होता है, ये उस भाषा के ग्रामर पर डिपेंडेंट करता है। जैसे कि इंग्लिश लैंग्वेज का जो स्ट्रक्चर है, subject plus helping verb plus main verb plus object. तो यहाँ पर अब पर्टिकुलर कोई ऑब्जेक्ट है, मान लीजिए कोई आ, जैसे मान लीजिए कि कोई आम के बारे में है या फिर किसी भी बारे में, तो आम के लिए पर्टिकुलर उस लैंग्वेज में क्या शब्दावली है, मैंगो है इंग्लिश में, ठीक है। इसी प्रकार से आप संस्कृत में देखेंगे तो आम्र है, ठीक है। इसी प्रकार से अन्य भाषाओं में अलग-अलग शब्दों के बारे में जाना जाता है। यानी कि जब हम कहानी कहते हैं तो अलग-अलग शब्दों के बारे में बच्चा जान तो रहा है ना। यानी कि मान लीजिए अगर मैं इंग्लिश पढ़ा रहा हूँ और इंग्लिश में स्टोरी टेलिंग कर रहा हूँ, तो जाहिर सी बात है आप इंग्लिश के शब्दावलियों के बारे में जानेंगे, और इंग्लिश का वाक्य जब मैं बोलूँगा तो वाक्य का जो फॉर्म है, स्ट्रक्चर है, उसके बारे में भी आप जानेंगे, यानी ग्रामर भी जान रहे हैं और उस पर्टिकुलर लैंग्वेज के शब्दों के भी बारे में जान रहे हैं। यानी कि स्टोरी टेलिंग के माध्यम से पूरे लैंग्वेज को रिप्रेजेंट किया जा सकता है बच्चे के सामने। यही देखिए ऑप्शन नंबर टू में बात की गई है, it presents language as a whole. Option number two यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, for teaching children of class one we should focus on the oral language. यानी कि मौखिक भाषा पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए जब हम एज ए टीचर कक्षा एक के बच्चों को पढ़ाते हैं, ठीक है। Moral language development, which of the following Classroom parts practice will enable learners to enhance oral language skill at class one. यानी कि कहा यह जा रहा है कि चारों में से कौन सा एक ऐसा विकल्प है जो कि कक्षा एक में बच्चों के ओरल लैंग्वेज स्किल को ज़्यादा डेवलप करने में मदद करेगा। ठीक है, चलिए चौथा दिया गया है लर्निंग अल्फ़ाबेट्स। अल्फ़ाबेट यानी कि एबीसीडी की केवल बात की जा रही है, तो केवल एबीसीडी सुनने मात्र से या फिर पढ़ने मात्र से क्या बच्चा ओरल लैंग्वेज यानी मौखिक तरीके से बोलना सीख जाएगा? नहीं सीख पाएगा, हमारा उत्तर नहीं होगा। सिंगिंग राइम्स, राइम्स यानी कि एक तरीके से लय वाले जो पोएम्स होते हैं उसकी बात की जा रही है। तो लय वाले जो पोएम्स होते हैं, ध्यान से समझिएगा, लय वाले जो पोएम्स होते हैं उनको जबरदस्ती वर्ड्स को फिट किया गया रहता है अंत में तुकांत बनाने के लिए। तो जो ओरल लैंग्वेज होता है, जो मौखिक भाषा होती है, उसमें ग्रामर के नियमों का पालन किया जाता है। ऐसा थोड़ी कि आप गा गा कर के बात करेंगे, तो ये उसके लिए अप्रोप्रिएट नहीं है। दूसरा दिया गया है ग्रामर गेम्स। ग्रामर गेम्स के माध्यम से बच्चा ग्रामर के नियमों को सीखता है। यहाँ पर होल लैंग्वेज की बात की जा रही है कि बच्चा ओरल लैंग्वेज में यानी मौखिक भाषा में धीरे धीरे बोलना सीखे, तो ये इसके लिए अप्रोप्रिएट नहीं है। हमारे लिए ऑप्शन नंबर एक सबसे ज़्यादा अप्रोप्रिएट है, रोल प्ले यानी नाटक। जब बच्चा नाटक करेगा तो अपने आप को एक्सप्रेस करेगा, उसको जो भी डायलॉग बोल मिलेगा वो उसे बोलेगा, अपने आप को एक्सप्रेस करेगा, तो इससे बच्चे में मौखिक भाषा का विकास होगा। यही बात ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, a language teacher generally gives task that has to be done in the pairs. यानी कि एक भाषा शिक्षक जनरली ऐसे टास्क देते हैं जो कि पेयर में और ग्रुप्स में किए जाते हैं। What should the teacher do when learner are involve in task, यानी जब बच्चा उस टास्क में, उस गतिविधि में जब इंक्लूड रहेगा, समाहित रहेगा, तो उस दौरान टीचर को क्या करना चाहिए। ठीक है, चलिए यहां पर हम लोग शुरुआत करेंगे। चौथे विकल्प से दिया गया है ensure that student should not make noise in the class, यानी कि कहा यह जा रहा है कि शिक्षा को इस बात का ध्यान देना चाहिए कि कक्षा में बच्चे शोर ना करें। तो ये विकल्प निगेटिव है। क्यों? क्योंकि कक्षा में बच्चे जब शोर नहीं करेंगे तो कहने का मतलब कि कक्षा बिल्कुल शांत है। और राष्ट्रीय शिक्षा नीति और एनसीएफ ये कहता है कि बच्चे सक्रिय होकर के अपने ज्ञान का निर्माण करते हैं। जाहिर सी बात है जब बच्चे ग्रुप में हैं, पेयर्स में हैं, तो आपस में एटलीस्ट बात तो करेंगे। लेव वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार जितना ज़्यादा बच्चे बातचीत करेंगे उतना ज़्यादा उनका विकास होगा, उतना ज़्यादा उनमें डेवलपमेंट होगा। और जब शांत रहेंगे तो वो बातचीत नहीं करेंगे, और बातचीत नहीं करेंगे तो कुछ भी डेवलपमेंट नहीं होगा। तो ये विकल्प निगेटिव हो गया। ठीक है, दूसरा देखिए, respecting the autonomy of learners she must have leave them. कहा यह जा रहा है कि बच्चों के जो स्वायत्तता है, जो स्वतंत्रता है, उसका रिस्पेक्ट करते हुए टीचर को उस कक्षा से चले जाना चाहिए। तो ये विकल्प बिल्कुल निगेटिव है। कैसे, ध्यान से समझिएगा। आज हम लोग बाल केंद्रित शिक्षा की बात करते हैं जिसमें बालक केंद्र में है, लेकिन इसका मतलब कतई भी ये नहीं है कि बालक जो कुछ भी करना चाहे वो करने के लिए छोड़ दिया जाए। देखिए, बालक करके सीखेगा, लेकिन एटलीस्ट उसे गाइड करने वाला तो कोई एक होना चाहिए। अगर केमिस्ट्री के लैब में बच्चा जाकर के कोई केमिकल मिला करके धमाका कर देता है तो क्या उसको इस प्रकार के लिए स्वायत्त स्वायत्तता दी जा सकती है, स्वतंत्रता दी जा सकती है? नहीं, बच्चा खुद करके सीखेगा, सक्रिय रहेगा, लेकिन उसको गाइड करने के लिए, उसको एक तरीके से ट्रीट करने के लिए टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वह वहाँ पर मौजूद रहे। ऐसा ना हो कि बच्चे आपस में ही लड़ करके पिट दें और दूसरे का आ, सर फोड़ दें और ये सभी चीज़ें कर दें। नहीं, स्वतंत्र होना जरूरी है, स्वायत्त होना जरूरी है, लेकिन एक दायरे में, और वो दायरा कौन डिसाइड करेगा? टीचर डिसाइड करेगा। इसलिए यहाँ पर टीचर को उस कक्षा में मौजूद होना चाहिए, ना कि उस कक्षा को छोड़ देना चाहिए। पहला विकल्प देखिए, the teacher should not sit idly, यानी कि टीचर को, शिक्षक को बिल्कुल आइडली यानी कि उदासीन होकर के नहीं बैठना चाहिए। She must read something to enhance learning, उसे कुछ ना कुछ पढ़ते रहना चाहिए ताकि उसका जो समझ है वो विकसित हो पाए। यहाँ पर टीचर की समझ को विकसित करना इंपॉर्टेंट नहीं है, यहाँ पर बच्चे की समझ को विकसित करना इंपॉर्टेंट है। देखिए ध्यान से समझिएगा, प्रश्न हमसे ये पूछा जा रहा है कि जब बच्चे ग्रुप में काम कर रहे हैं तो उस समय एज ए टीचर आप क्या करेंगे? तो एज ए टीचर आपको उस ग्रुप में बच्चे सही तरीके से पार्टिसिपेट कर रहे हैं या नहीं, कोई बच्चा दूसरे पर डोमिनेंट तो नहीं हो रहा है, कोई ऐसा तो नहीं है कि बच्चा गतिविधि से दूसरे डायरेक्शन में आगे बढ़ रहे हैं, इन सभी बातों का ध्यान में रखना है। उस समय आप कोई अपने लिए कोई कार्य थोड़ी करने जाएँगे, तो ये विकल्प निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। अब हमारे पास केवल एक ही विकल्प बचा, the teacher must ensure that everyone should participate and scaffold them. कहा यह जा रहा है कि टीचर यह इंश्योर करेगा, यह सुनिश्चित करेगा कि जितने भी ग्रुप में बच्चे हैं सभी उसमें पार्टिसिपेट करें। यानी कि पाँच बच्चों का अगर मान लीजिए ग्रुप है तो ऐसा ना हो कि एक बच्चा बिल्कुल अलग थलग पड़ गया और उसको कोई पूछने वाला नहीं है, उसकी भी भागीदारी सुनिश्चित होनी चाहिए, ये जिम्मेदारी टीचर की है। साथ ही साथ अगर बच्चे ग्रुप में कहीं फंस जा रहे हैं तो उनको स्कैफोल्डिंग के माध्यम से, यानी कि लेव वाइगोत्स्की ने जो टर्म दिया था कि उनको बीच-बीच में मदद दी जा सकती है हिंट के माध्यम से, संकेतों के माध्यम से, तो ये बच्चे को मदद दी जाएगी किसके द्वारा? टीचर के द्वारा। तो टीचर यहाँ पर बिल्कुल सक्रिय रहेगा और बच्चे भी सक्रिय रहेंगे जब ग्रुप में काम किया जाएगा तो, ठीक है। ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, at primary level a teacher generally motivates learners for drawing as. कहा यह जा रहा है कि प्राथमिक स्तर पर बच्चों को टीचर ज़्यादा से ज़्यादा मोटिवेट करते हैं सामान्यतः कि वह ज़्यादा से ज़्यादा ड्राइंग करें। क्यों? क्योंकि ड्राइंग में बच्चे, जैसे मान लीजिए यहाँ पर बच्चे ने एक ड्राइंग बनाया आम, और इसको जब कलर करेगा, ध्यान से समझिएगा, तो ये आम का इमेज बड़ा है और जब बच्चा ए लिखता है तो वो रिस्पेक्टिवली इससे छोटा होता है। तो चूंकि प्राइमरी लेवल पर जब बच्चा पहली बार पेंसिल पकड़ता है तो एक सिद्धांत आपने पढ़ा होगा, समीप दूराभिमुखी का सिद्धांत, जिसमें यह बताया गया कि बच्चे का जो विकास होता है वो उसके केंद्र से बाहर की ओर होता है। अब उंगलियां जो हैं वह सबसे अंत में आती हैं उस बच्चे के हाथ में। सबसे पहले यहाँ केंद्र से बाहर जाएगा तो उस अपने भुजाओं पर वो, यानी आर्म पर वो कंट्रोल पाता है, उसके बाद उसकी हथेली पर वो कंट्रोल पाता है और अंत में जाकर के उंगलियों पर कंट्रोल पाता है। इसलिए आप देखेंगे कि बच्चा फुटबॉल को पहले पकड़ना सीख लेता है, लेकिन पेंसिल पकड़ने में उसको दिक्कत होती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर पेंसिल पकड़ना फाइन मोटर स्किल के अंतर्गत आएगा। फाइन दो प्रकार के स्किल होते हैं मोटर स्किल, पहला सूक्ष्म गतिक कौशल होता है और दूसरा स्थूल गतिक कौशल। तो जो भी बड़ी गतिविधियां जैसे दौड़ना, दौड़ना हो गया, ये स्थूल गतिक कौशल है, यानी कि इसे आप कह सकते हैं कि जो ग्रॉस मोटर स्किल ये होता है, यानी कि स्थूल गति के कौशल, और जो पेंसिल पकड़ना है जिसमें बॉडी का मूवमेंट कम से कम हो रहा है, तो उसे क्या बोलेंगे, फाइन मोटर स्किल। तो फाइन मोटर स्किल में बच्चे बहुत ज़्यादा कंट्रोल नहीं कर पाते प्राइमरी लेवल पर, इसीलिए उनके लिए बड़े आर्ट्स, जैसे कि बड़ा जब आम बनाएगा बच्चा और इसको जब कलर करेगा तो देखिए इसमें उसका ये जो उंगलियां हैं वो कभी बाहर जाएंगी कभी अंदर आएंगी, इस प्रकार से ऐसे वो कलर कर रहा होगा। तो कहीं ना कहीं जितना ज़्यादा वो ड्राइंग पर फोकस करेगा इस प्रकार से चीज़ों को रंगने में, वो उसका जो फाइन मोटर स्किल है, यानी पेंसिल पकड़ करके उस पर कंट्रोल पाना, अपनी उंगलियों में कंट्रोल पाना, उंगलियों पर कंट्रोल पाना, उसमें वो कहीं ना कहीं महारत हासिल करेगा इस ड्राइंग के माध्यम से। और जैसे जैसे वह अपने उंगलियों पर कंट्रोल पाना लगेगा, उसके बाद से अल्फ़ाबेट्स को वो धीरे धीरे करके सही ढंग से लिखना सीख जाएगा। तो यही मेन एम होता है टीचर का जब वो ड्राइंग बच्चे को प्राइमरी लेवल पर ज़्यादा से ज़्यादा कराना चाहते हैं। ठीक है, इसी को ध्यान में रख करके उत्तर ढूंढेंगे। पहला विकल्प दिया गया है चिल्ड्रन लव ड्राइंग, कहा यह जा रहा है कि बच्चे ड्राइंग पसंद करते हैं, तो ये तो ठीक है, लेकिन ये मेन रीजन नहीं है, तो ये हमारा उत्तर नहीं होगा। It develop gross motor skill, तो ये ग्रॉस मोटर स्किल नहीं होता है। ग्रॉस मोटर स्किल तो जैसे दौड़ना हो गया जिसमें आपका पूरा बॉडी मूवमेंट करता है। जब बच्चा पेंसिल से कुछ ड्राइंग बना रहा है या फिर कलर से कुछ कलर कर रहा है तो उस समय तो उसका पूरा बॉडी मूवमेंट कर नहीं रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा उसकी हाथ और हथेली मूवमेंट कर रही है, तो इसे फाइन मोटर स्किल बोलते हैं। तो ग्रॉस मोटर स्किल यहां पर उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए, it will help them to be an artist. अब प्राइमरी लेवल का बच्चा है, कक्षा एक का बच्चा है, क्या वो आर्टिस्ट बन जाएगा उस एज में? तो यहां पर यह हमारा उत्तर नहीं हो सकता। अब हमारे पास एक ही विकल्प बचा, it strengthened their grip and control on pencil, यानी वह पेंसिल पर अपनी पकड़ को मजबूत कर पाए फाइन मोटर आर्ट, माफ कीजिएगा, फाइन मोटर स्किल के अंतर्गत, सूक्ष्म गतिक कौशल के अंतर्गत, इसलिए उसे ड्राइंग ज्यादा से ज्यादा कराई जाती है। ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा। दोस्तों ये पेपर पूरा सॉल्व हो चुका है। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा, क्योंकि आपका एक कमेंट मुझे मोटिवेट करेगा ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लाने के संदर्भ में। अगर आप PREVIOUS YEAR सब्जेक्ट वाइज सभी शिफ्टों के कंप्लीट पेपर सॉल्यूशन को डिटेल में देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के बाद इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।